Hello friends welcome to Ma's garden तो आज जो है हम ओवरव्यू दे रहे हैं छोटा सा। ये जो हमारा इधर वाला गार्डन है उसका ओवरव्यू तो चलिए फिर यहाँ से मैं बताता हूँ आपको कौन कौन से प्लांट्स हैं। और देखिए ये जो है हमारा बैम्बू पाम है और अच्छा खासा ये बड़ा भी हो गया है अब तो। और आज अमिश नहीं है, उस्मान है हमारे साथ, देखिए आप। और ये देखिए हमारा ये पाम का पेड़ है और इसमें अभी न्यू न्यू ग्रोथ चलने लगी है, एरेका पाम, ये इंडोर है। ये मेरा क्रिसमस ट्री है, इसमें भी न्यू ग्रोथ आ रही है, अब देख सकते हैं आप। और इसके बाद ये हमारा दूसरा वाला एरेका पाम है और इसमें भी ग्रोथ हो रही है। और देखिए बॉस्टन फर्न मेरा कितनी अच्छी जगह रखा है, एकदम अंदर रखा हुआ है, उधर मनी प्लांट है और इधर बॉस्टन फर्न है। तो इसको जो लाइट मिलती है वो छन के मिलती है। मैंने आपको वीडियो में बताया था कि बॉस्टन फर्न को कैसे लाइट पसंद है और देखिए कितनी अच्छी उग रही है इस टाइम ही बॉस्टन फर्न। और फिर इधर आ जाते हैं तो ये मैंने एरोहेड की कटिंग लगाई थी और उसके बाद जो है ये एलोवेरा है, ये मोगरा है, ये हमारा एग्लोनिमा है। एग्लोनिमा पे वीडियो <laughs> मेरी बनाई थी मैंने बहुत पहले, उसके बाद जो है आ, मेरे एग्लोनिमा मैंने केयर नहीं करी, वो मर गए। और फिर ये जो है इसका नाम मैं भूल जाता हूँ, आप बता देना कमेंट करके। और ये मेरी बोगनवेलिया कटिंग थी, हो गई थी मगर पता नहीं क्या हुआ, इसे ख़राब हो गई। ये मेरा डफ़र का पेड़ है और डफ़र के ऊपर मेरी केयर पहले पड़ी हुई है, अगर आपको दोबारा देखनी है तो बता दीजिएगा। ये मेरा रबर प्लांट है जो मेरा कटिंग से लगा हुआ है और इसमें भी देखिए न्यू न्यू ग्रोथ अभी आ रही है। ये अभी न्यू लीव निकली है। और उसके बाद ये मेरा हैबिस्कस है, ये अभी रिपोर्टिंग शॉप में है। और ये मेरा रोज़ है, इसमें देखिए न्यू न्यू बर्ड्स आ रही हैं। ये मेरा रोज़ है और इसकी भी केयर वीडियो मैं बनाऊंगा क्योंकि अभी इसमें देखिए यहाँ अटैक हो गया है कीड़ों का, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा। इस पर देखिए मेरे हैबिस्कस पे भी जो है अटैक हो गया। ये मिर्ची गुलहर है, इसके ऊपर भी मेरी वीडियो पड़ी हुई है। और फिर ये अरेका पाम, मुझे पाम का वैरायटी का बहुत ज़्यादा ही शौक़ है, तो फिर ये अरेका पाम है और इधर वाला भी ये भी अरेका पाम है। तो मेरे पास टोटल एक दो तीन चार, चार अरेका पाम है। और उसके बाद ही मैंने पीपल का बॉन्साई क्रिएट करना है तो पीपल का पीपल का पेड़ लगा रखा है। और उसके बाद जो है ये अम्ब्रेला लिली है, इसमें फूल खिल चुके हैं। ये हमारे पास अम्ब्रेला पाम है और ये है सॉन्ग ऑफ इंडिया। ये सॉन्ग ऑफ इंडिया इसी की प्लांट की कटिंग है और ये ये मेरा मदर प्लांट है और देखिए कितनी जल्दी मल्टीप्लाई हो जाए। ये मेरा क्रोटॉन का प्लांट है, इसकी मैंने कटिंग कर दी थी। और देखिए उस्मान अपनी काइट लेके आ गया है और उसको काइट्स का बहुत शौक है। और देखिए ये जो है आ, हमारा क्रोटन का प्लांट फिर ग्रोथ करने लगा है। और ये स्नेक प्लांट देखिए यहाँ से मैंने जो है इसकी कटिंग ली थी इधर से। और मैंने इसको उधर बो दिया था और देखिए हो गई और इसमें ग्रो न्यू ग्रोथ भी चालू हो गई है। उसके बाद ये हमारा कैक्टस है, इसमें भी ग्रोथ हो गई है। और ये हमारा कुन का पेड़ है, देखिए कुन का पेड़ है, इसमें भी ग्रोथ नहीं चालू हुई है ज़्यादा, क्योंकि कुन जो है ये सर्दी में फ्लावरिंग करता है। और और ये हमारी मनी प्लांट है। मनी प्लांट तो अभी हमारा फैब के लास्ट में ग्रोथ ज़्यादा, बहुत ज़्यादा अच्छी करने लगती है। यह टर्टल वाइन है और वो है हमारा पाम और वो हमारे संतरे का पेड़ है। ये हमारा जो है रसेलिया है और फायर क्रैकर भी कहते हैं इसको। फिर ये हमारा हैबिस्कस है, ये बोगनवेलिया है। देखिए इसमें अब ग्रोथ चालू हो गई है। ग्रोथ क्या चालू हो गई, मैंने इसकी हार्ड प्रूनिंग कर दी थी, अब इसमें ग्रोथ आ रही है। और फिर देखिए इसमें जो है ये पाम है एक और वैरायटी, ये स्पाइडर प्लांट है, ये भी मदर प्लांट है और इसी से मैंने ये बनाया है। इसकी ग्रोथ ज़्यादा अच्छी हो रही है मदर प्लांट से, पता नहीं क्यों। और ये जो है जेड है, उसके बाद ये एक और डफर है। डफर का मुझे बहुत शौक़ है, डफर मेरे पास दो तीन हैं। और ये जो है हमारा हैबिस्कस है, हैबिस्कस ये पिंक येलो वाला है। और ये जो है हमारा फिर बेला आ गया, मोगरा जिसे कहते हैं, फिर ये बेला आ गया। और ये विंका है, इसके ऊपर भी वीडियो आने वाली है जल्दी। और इसमें भी देखिए ब्लूम्स होने लगे हैं, मेरे सीड से लगे हुए हैं दोनों प्लांट। और ये पोथोस की वैरायटी है, इसकी मैंने कटिंग्स लगाई हैं, लाया था। और देखिए ये तो सक्सेसफुल हो गई कटिंग्स पे न्यू ग्रोथ भी आ रही है। और ये भी देखिए, ये भी मेरी उससे लगी हुई है, विंका उससे कटिंग से, कटिंग से लगी है वाली। और ये वाली जो है हमारी सीड से लगी है, हाइब्रिड सीड। देखिए फिर जो है हमारा ये जो है हैबिस्कस है, इसमें देखिए न्यू न्यू ग्रोथ चालू है, कलियां आ रही हैं। और ये स्पेरेगस है और ये फॉक्सटेल फर्न है। देखिए जो फॉक्सटेल फर्न है मेरा अच्छा नहीं हो रहा है, पता नहीं क्या हो गया ऐसे अभी इधर। और इसके बाद फिर देखिए हमारे पास ये अजवाइन का पेड़ है और फिर ये हमारा डफर का पेड़, फिर हमारे पास ये क्रोटोन है। और इधर जो है हमारा <laughs> एलोवेरा रखा हुआ है, ये अच्छा नहीं है बिल्कुल भी। और इधर जो है हमारी बड़ी पत्तों वाली मनी प्लांट है, देखिए कितने बड़े बड़े साइज़ के पत्ते हैं। और इसका भी सीक्रेट होता है बड़े साइज़ के पत्ते लेने का। देखिए मेरे हाथ के बराबर हैं पूरे पूरे पत्ते। और ये पूरी मॉस्टिक पे ट्रेल कर चुकी है। और इधर हमारे देखिए ये जो है स्नेक प्लांट, मैंने आपको वीडियो डाली है स्नेक प्लांट में, ये भी मेरा स्नेक प्लांट बहुत अच्छा है और बहुत टाइम हो गया उसमें। देखिए न्यू न्यू शूट्स आती रहती हैं नीचे से। ये भी जो उधर येलो वाला पेड़ दिखाया था मैंने, वो जो येलो वाला रखा हुआ है वो रखा, उसका देखिए ये भी एक कोई वैरायटी है, उसमें वेरीगेशन है देखिए आप। और इसमें जो है वेरीगेशन नहीं है, नाम एक ही होगा पेड़ों का, लेकिन इसमें वेरी। और ये जो है हमारा स्नेक प्लांट वो नॉर्मल वाला, ये टेबल वाला, ये भी कलांचू है, इसके ऊपर भी वीडियो आ जाएगी आपके लिए। और ये तुलसी अभी मैंने ख़रीदी है दस रुपए की। और ये जो है स्नेक प्लांट टेबल वाला। और ये स्प्लिट लीव है फेलाडेंड्रॉन की वैरायटी। इसके ऊपर भी अगर आपको वीडियो चाहिए हो तो मैं डाल सकता हूँ। देखिए, इसकी लीफ तो मेरे हाथों से भी ज़्यादा बड़ी है और ये मेरा बहुत सालों पुराना पेड़ है। और अब तो इसमें न्यू न्यू ग्रोथ भी देखिए ऐसे चालू होती रहती है। यहाँ से न्यू लीव निकलती रहती है और ये इस पुरानी पत्ती गिरती रहती है। इसमें देखिए समर पिटोनिया भी निकल रहा है कहीं से। और ये हमारा स्नेक प्लांट एक और है, ये शॉर्ट लीव वाला है और ये कैक्टस की वैरायटी है। और ये देखिए ग्रीन वाला जीजी प्लांट, जो मैंने आपसे कहा था कि मेरे पास है ग्रीन वाला जीजी प्लांट। इधर जो है मैंने सारे इंडोर प्लांट लगा रखे हैं क्योंकि यहाँ धूप ज़्यादा तेज़ नहीं आती है। और उधर सामने लगे हुए हैं थोड़े आउटडोर वाले प्लांट, लेकिन इधर जो भी प्लांट लगे हैं वो सारे इंडोर वाले लगे हुए हैं। और देखिए ये जो है हमारी मनी प्लांट है और बीच ही में जो है कैलेथिया लगा हुआ है। ये मनी प्लांट ने कैलेथिया को पूरा घेर लिया है। ये दो गमलों में लगा हुआ है मनी प्लांट, देखिए एक ये दो दो गमलों में मनी प्लांट लगा है। फिर ये स्नेक प्लांट आ गया, फिर ये स्नेक प्लांट आ गया, फिर ये रेन लिली, अभी मैंने इसके बल्ब बो दिए हैं क्योंकि बारिश आने वाली है। और ये देखिए डेविल्स बैकबोन, इसकी भी ग्रोथ चालू हो रही है। और देखिए मैंने ये इसलिए लगाया है क्योंकि स्क्वायरल आती है और मेरा जो एक कैक्टस है इसमें लगा हुआ, ये बार बार तोड़ जाती है। इसके लिए मैंने ये इसको थोड़ा सा स्केलेटन टाइप का बनाया ताकि उससे डर जाए, लेकिन हाँ उसके बाद से वो आई भी नहीं है। और इधर जो है मैंने थोड़ा डेकोरेट करने के लिए मटका रख रखा है, अभी मैंने इसको कलर नहीं करा है। और इसमें थोड़ी पत्तियाँ वत्तियाँ थीं लेकिन अभी वो सब गंदी हो गई हैं, बाद में मैं डेकोरेट करूँगा गार्डन। फिर ये मेरा फेवरेट पामों में फेवरेट पाम लेडी पाम, इसमें देखिए अब न्यू न्यू ग्रोथ चल रही है। और डफर की मैंने बात करी, मेरे पास डफर की बहुत सारी वैरायटी हैं, ये भी एक वैरायटी है डफर की। और ये बैम्बू पाम, ये मदर प्लांट है बैम्बू, उसी से मैंने ये बनाया है। और देखिए ये कितना ज़्यादा मल्टीप्लाई हो गया है और अब तो इसमें ग्रोथ भी बहुत ज़्यादा तेज़ी से होने लगी है। और अब तो देखिए इसमें ग्रोथ बहुत तेज़ी से हो रही है। देखिए इसमें न्यू न्यू लीव्स निकल रही हैं, ये नीचे से देखिए नीचे से खूब तेज़ ग्रोथ हो रही है, इधर कुछ हो गया उसको नीचे से। और ये डफर है, इसको मैं बरसातों में आपको दिखाऊंगा how to propagate duffer plant from cuttings. तो ये जो मेरा प्लांट है बहुत गंदा, मतलब गंदा क्या है, एक तरह से टेढ़ा हो गया है ये। और मैं इसकी यहाँ से कटिंग करके दोबारा लगा दूंगा तो ये एक और मल्टीप्लाई हो जाएगा। फिर इधर से काटूंगा, ये लगा दूंगा। देखिए नोड एरिया होते हैं ना, यहाँ से प्लांट निकल आता है और यहीं से रूट्स, इसके नीचे से रूट्स निकल आती हैं, ऊपर प्लांट चला जाता है, नीचे रूट चली जाती है, तो प्लांट बन जाता है। और इसके अगर मैं वापस डिवाइड करूँगा तो भी आपको, अगर आपको वीडियो चाहिए how to repot bamboo plant, उसकी भी मैं वीडियो डालूँगा, क्योंकि मेरा उधर वाला जो है वो root bound, root root bound हो गया है। और ये इसको जो है वीडियो मैं बरसातों में डालूँगा, क्योंकि अब इस यहाँ हम लोग के यहाँ गर्मी बहुत तेज़ हो रही है, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ। और थोड़े से मैंने बाहर टेरेस पे लगा रखे हैं पेड़, क्योंकि टेरेस पे बंदर आते हैं इसलिए मैं ज़्यादा प्लांट नहीं लगाता और मैंने थोड़े से यहाँ पे रख रखे हैं। देखिए मनी प्लांट की कटिंग है, मनी प्लांट का भी मुझे बहुत शौक है। और फिर ये एग्लोनिमा, और ये फेलोडेंड्रॉन की वैरायटी गोल्डन वाली, ये जीजी प्लांट है और फिर ये मनी प्लांट है। और ये देखिए मैं पानी रखता हूँ। अगर आपका भी गार्डन है तो आप पानी ज़रूर रखा करें चिड़ियों के लिए। आपके गार्डन में छोटी छोटी चिड़ियाँ आती हैं, मेरे गार्डन में तो आती हैं और पानी भी पीती हैं वो। और अगर आपका भी गार्डन है तो आप पानी रखा ही करें, पानी और दाना। और अगर आपको और किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए, इतने सारे मैंने प्लांट्स दिखाए हैं तो आप बताइएगा मुझे। और मैं अभी टेरेस पे आपको लेके चलता हूँ। और फिर उधर भी एक टेरेस है, मेरी एक और ऊपर भी टेरेस है, उस पर मैंने सारे आउटडोर प्लांट लगा रखे हैं क्योंकि वहाँ धूप आती है तो मैं टेरेस पे लेके चलता हूँ आपको। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे टेरेस के प्लांट्स हैं और इस टाइम धूप बहुत तेज़ है, इसलिए मैं ज़्यादा नहीं देर रुकूँगा यहाँ। और ये हमारा एलोवेरा है। और जो भी प्लांट जो है मतलब पॉट्स जो हमारे ख़राब हो जाते हैं, मैं रिजेक्ट कर देता हूँ, उन्हें टेरेस पे रख देता हूँ, क्योंकि यहाँ हमारे यहाँ बंदर बहुत हैं जो पेड़ नहीं रखते हैं डिस्ट्रॉय कर देते हैं मेरे जितने भी पेड़ हैं सारे। और जो मतलब थोड़े हार्डी प्लांट होते हैं और थोड़े बेशरम टाइप के होते हैं, घास टाइप के और कांटों वाले, तो उनको मैं यहाँ लगाता हूँ। जैसे ये देखिए भालू बेल है और ये हमारा पता नहीं फालसे का पेड़ है और इसमें अभी बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है। और देखिए कैक्टस मैंने लगाए हुए हैं, अगर आपको दिख रहा है, क्योंकि मुझे तो ऊपर धूप पड़ रही है, मुझे कुछ नहीं दिख रहा है मोबाइल पे, और इस टाइम बहुत तेज़ धूप है। और ये मेरे पोर्टुलाका है, इसकी केयर अगर आप जानना है, अगर इसकी भी केयर, तो आप मुझे बता सकते हैं पोर्टुलाका की केयर, how to care पोर्टुलाकाज, उसके ऊपर मेरी वीडियो है। और इसमें देखिए, इसमें डिसीज़ लग जाती है, आप कहते हैं नहीं लगती, देखिए ये वाइट बीटल जो है ये दिख रहा होगा आपको। और ये देखिए मेरा पिंक वाला है। और इधर जितने भी मैंने पॉट्स हैं सब इधर वाले, तो ये देखिए मैंने ट्रे से बनाए हैं। ये भी पॉट्स आप पूछ सकते हैं how to make tray, tray से पॉट्स में देखिए गुरज है, ये उग रही, इसमें ग्रोथ चालू हो गई, ग्रोथ लगी हुई है उधर। और ये भी देखिए, ये सारे रिसाइकल वाले पॉट हैं। देखिए टब से लगा हुआ है, ये खाली बकेट से लगाया हुआ है। और ये जो भी प्लांट है इतने सब हैं। इसमें भी देखिए कितना बड़ा फ्लावर खिला है पोर्टुलाका में। और इस टाइम बहुत तेज़ धूप है। थोड़े से गमले यहाँ भी रखे हुए हैं। इसमें देखिए पर्पल हार्ट लगा हुआ है। और फिर से यहाँ से मेरी एंट्री है गार्डन की। और फिर देखिए यहाँ पे पेड़ लगे हुए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और मेरे पास परसों दो कमेंट आए थे, मैंने पढ़ा तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि उन्होंने कमेंट करे हैं। और आप लोग भी कमेंट करिए, सपोर्ट करिए मेरे चैनल को। Thank you. Like and share and subscribe my channel.